Hello friends, cook with Suman के चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ कोकोनट कुकीज़। इसमें ना मैंने बेकिंग पाउडर, ना ही बेकिंग सोडा और ना ही मैंने इसमें अवन का यूज़ किया है। तो चलिए आइए देखिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे थ्री टेबल स्पून ऑफ बटर लिया है। ये सॉल्टेड बटर है, आप अनसॉल्टेड भी ले सकते हैं, पर इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आया है। साथ ही मैंने मैंने इसमें मिक्स किया है कैस्टर शुगर, पिसी हुई शक्कर, और इसे तब तक चलाना है जब तक कि ये ये देखिए पेल येलो या वाइटिश कलर की ना हो जाए। उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है वन कप ऑफ मैदा। मैदा से इसमें बाइंडिंग आती है और साथ ही one cup of desiccated coconut या पिसी हुई नारियल का गूड़ा। ये देखिए, और इसे अच्छी तरह से मिला लेना है। इसे मैंने पहले विस्कर की हेल्प से मिलाया था, पर अब अब इसे मुझे एक डो बनाना है, तो मैं दो से तीन टेबलस्पून ऑफ मिल्क लूँगी और इसका मैंने एक अच्छा सा डो तैयार कर लिया है। इसे बिल्कुल भी आटे के तरह नहीं गूंथना है, इसे बहुत ही हल्के हाथों से आपको बाइंड करना है। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, ये डो बिल्कुल ही रेडी है। ये बहुत ही लाइट वेटेड है और इसके अब छोटे-छोटे हमारे कुकीज़ के एक शेप देनी है। ये देखिए, जैसे हम लड्डू बनाते हैं ना, वैसे आप इसे राउंड कर लें और बीच से मैंने इसे with the help of a finger मैंने इसे बीच में थोड़ा सा स्पेस बना लिया है। और फिर मैंने इसे कोट किया है जो हमने नारियल बचा के रखा हुआ था उसमें। इसे अच्छे से कोट कर लेना है इस नारियल में। और ये देखिए, इसी तरीके से मैंने अपने सारे कुकीज़ यहाँ पे बनाकर रेडी किया है। उधर मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है जिसके नीचे में मैंने थोड़ा सा नमक डाला है, या आप सैंड भी डाल सकते हो एक अवन की गर्माहट या फील लाने के लिए। और मैंने अपने सारे कुकीज़ एक प्लेट में सजाकर बटर पेपर के ऊपर में रख दी थी। कम से कम 20 से 25 मिनट ये बेक होने के बाद फ्रेंड्स इसका कलर कुछ इस तरीके का आया है। ये देखिए, ये जब आप निकालते हैं तो बहुत ही नरम रहता है, आप उस वक्त इसे टच ना करें। थोड़ा ठंडा हो जाने के बाद ये खुद ही क्रिस्पी हो जाते हैं, क्रिस्पी एंड क्रंची हो जाते हैं। इसे मैंने एक प्लेट पे निकाल लिया है और ऊपर में मैंने इसके लगा दिए हैं, मेरे पास कुछ मिक्स्ड फ्रूट जैम रखे हुए थे थोड़े से, तो मैंने उसे ऊपर में लगा दिया था, जो होल मैंने बनाया था ना फिंगर की हेल्प से उसमें। और ये देखिए, ये बहुत ही खस्ता बनकर रेडी हुआ है फ्रेंड्स। इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता, सामग्री नहीं लगती, इंग्रेडिएंट्स नहीं लगता। अगर आपको मेरी इसी तरीके की रेसिपीज़ पसंद है तो मेरे लाइक मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching, have a good day.